देश भर में श्री कृष्ण जन्माश्टमी की धूम है, कुछ ही दिनों में श्री कृष्ण का जन्मोटसव मनाया जाएगा प्रज से लेकर पूरे देश में नंद की आनंद भायो जै कनहिया लाल की ऐसे नारे गूंजने वाले है इसी कड़ी में हम आपके लिए खास खबर लाए है, अगर आपके घर में लड्डू गोपाल है तो ये विडियो मिस ना करें आपने कभी सोचा है कि लड्डू गोपाल के श्रिंगार के लिए भी एक खास दुकान हो सकती है ऐसी दुकान यूपी के मुरादाबाद में है यहां भगवान की मूर्तियों को शांदा रूप दिया जाता है आईए जाने श्रीकृष्ण जन्माष्टमी के मौके पर यहां दुकान में लड्डू गोपाल के श्रिंगार के लिए क्या कुछ खास हो रहा है हम आपको लड्डू गोपाल के श्रिंगार की कीमत और दुकान की लोकेशन जैसी पूरी जानकारी देने वाले हैं दुकान का नाम है शुरी तिरुपती स्टोज लड्डू गोपाल वस्तरवाले दुकान के मालिक है अमित गुपता वो बताते हैं कि यहां देवी देवताओ की मूर्तियों का श्रिंगार किया जाता है माता की ज्वेलरी से लेकर कई तरह के वस्तर, लहेंगे और सजावटी समान की खरिदारी भी आप यहां से कर सकते हैं इस बार कृष्ण जनमास्टमी के त्युहार के चलते, लोग खास दोर पर काना जी के मेकप के लिए यहां आ रही है काना जी के मेकप की बात करें, तो यहां फूल मेकप, हाफ मेकप जैसे कई तरह की श्रिंगार किये जाते हैं जो लड्डू गोपाल की सुन्दर्ता को और भी बढ़ा देते हैं अमित गुपता बताते हैं कि फिलहाल कई लोग अपने लड्डू गोपाल की मूर्तियों को लेकर दुकान पर पहुँच रहे हैं यहां उन्हें बहतरीन श्रिंगार मिल जाता है इस मेकप की कीमत की बात करें तो कीमत 300 रुपे से शुरू होती है और मूर्ति के आकार के हिसाब से बढ़ती जाती है यहां आपको मूर्तियों के मेकप के लिए हर तरह के रंग, वस्त्र और सजावटी समान मिल जाएगा जनमाश्टमी के इस खास मौके पर भगवान के सजावटी श्रिंगार को लेकर इस दुकान की लोग प्रियता और बीज ज्यादा भड़ गई है लोग दूर दराज से यहां आकर अपने काना जी को खास रूप से सजाते हैं बता दे ये दुकान मुरादाबाद के गंज गुठ हटी चौराहे परस्तित है आपको आज की ये जनमास्टमी स्पेशल वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही खास कहानियों के लिए देखते रहे लोकले टीम